दोस्तों, आज मैं आपके साथ गेहूँ के आटे और केले से बनने वाला बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता बताने वाली हूँ, जिसे बनाने के लिए बहुत ही कम इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ती है। और इस नाश्ते की सबसे ख़ास बात यह है कि एक बार बना लिया तो हफ्ते भर तक ख़राब नहीं होते हैं और शाम की गर्मा गर्म चाय के साथ भी इस नाश्ते को एंजॉय किया जा सकता है, क्योंकि ये खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। और अगर आपके पास बनाना यानी कि केला नहीं भी है तो भी मैं आपको इसका दूसरा ऑप्शन बताऊंगी, वो भी बहुत ही ज़बरदस्त है। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अक्सर ऐसा होता है कि हम ढेर सारे फ्रूट्स ले आते हैं, उसमें हम केले भी ले आते हैं और केले जल्दी गल जाते हैं, पक जाते हैं और ख़राब हो जाते हैं। ऐसे में हम उन्हें खाना पसंद नहीं करते हैं और बच्चे तो बिल्कुल भी छूना नहीं पसंद करते हैं। तो उन केलों को हम वेस्ट नहीं कर सकते हैं, फेंक भी नहीं सकते हैं। तो उन केलों से ही आप बना सकते हैं एकदम मज़ेदार और टेस्टी सा नाश्ता। अगर आपके पास पके हुए केले हैं तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और नहीं भी हैं तो आप जो भी केले हैं उनसे भी आप इस रेसिपी को बना सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने ले लिया है ये केला, ये थोड़ा सा पक गया है बाहर से जैसा कि आप देख सकते हैं, लेकिन अंदर से ये बिल्कुल ही सही होते हैं। और पके केले हेल्दी होते हैं, उन्हें आप बिल्कुल भी मत वेस्ट कीजिए, उन्हें आप खा सकते हैं। तो किसी न किसी तरह से उसकी कोई ना कोई रेसिपी आप बनाकर उसे खाइए, बहुत ही टेस्टी भी लगेंगे और हेल्दी भी रहेंगे। तो दोस्तों, इस रेसिपी के लिए हमने यहाँ पर जो केला लिया है वो बाहर से इस तरह से पक गए हैं, थोड़े से इस पे दाग पड़ गए हैं, काले पड़ गए हैं, लेकिन ये अंदर से बिल्कुल ही सही होते हैं। तो इस तरह के केले हों या बिल्कुल ही पके हुए हैं जिनके छिलके एकदम ख़राब हो गए हों, उस केले को भी आप यूज़ कर सकते हैं। वो अंदर से बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते, बस थोड़े से गल जाते हैं, आप उनका यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह की कोई भी रेसिपी अगर हम पके हुए केले की बना लेते हैं या केले से ही बना लेते हैं, बच्चे नहीं खाते हैं, तो क्या होता है दोस्तों कि कोई रेसिपी बन जाती है और केले पेट में भी चले जाते हैं और इस तरह वो वेस्ट नहीं होते और उनका यूज़ हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने इस रेसिपी के लिए एक केले का इस्तेमाल किया है। आप अपने हिसाब से, अपने फैमिली मेम्बर्स के हिसाब से आप केलों का यूज़ कर सकते हैं कम ज़्यादा। तो देखिए छिलका बाहर से कितना ख़राब था, लेकिन अंदर से केला एकदम सही है। तो अब हम इसके चाकू से इस तरह से छोटे-छोटे से पीसेस कट कर लेंगे। तो आसानी से इस तरह से पीसेस को कट कर लीजिए। इसके बाद हम इसको मैश करेंगे। तो मैश करने के लिए दोस्तों आप चाहें तो मिक्सर ग्राइंडर का भी यूज़ कर सकते हैं, मिक्सी में इसे ग्राइंड कर सकते हैं और इसका पेस्ट बना सकते हैं। बट केले अक्सर पक जाते हैं या हल्के पके भी होते हैं तो भी इस तरह से अगर आप मिक्स करेंगे, मैश करेंगे तो बहुत ही ईज़िली हो जाते हैं। तो इस रेसिपी के लिए आप इस तरह से भी कर सकते हैं या चाहें तो मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं। तो एक अच्छा सा पेस्ट हमें बना लेना है। तो देखिए यहाँ कितने अच्छे से केले मैश हो गए हैं और एक बढ़िया सा पेस्ट भी रेडी हो गया है। तो अब हम इसे साइड में रख लेते हैं और आगे का प्रोसेस देखते हैं।
तो दोस्तों, इस रेसिपी के लिए अब हमने यहाँ पर यूज़ किया है गुड़ का। तो एक चम्मच गुड़ लिया है जो कि काला वाला गुड़ है और ये गुड़ खाने में बहुत ही टेस्टी भी होता है, साथ ही साथ हेल्दी भी होता है। आप चाहें तो येलो वाले गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं या आपके घर में जो भी गुड़ अवेलेबल हो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप चाहें तो कद्दूकस करके भी गुड़ को इस तरह से पिघला सकते हैं। तो इस रेसिपी में गुड़ का टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तब आप चीनी का यूज़ करें। अच्छा, इसमें हमने गुड़ में एक से डेढ़ चम्मच गर्म पानी का यूज़ किया है ताकि इसे इस तरह से मिक्स करके हम पिघला सकें। तो रेसिपी बहुत ही जल्दी बन के रेडी भी हो जाती है और काफ़ी अच्छा सा फ्लेवर भी आता है। तो अगर आपको इस तरह की मेहनत नहीं करनी, इस तरह से इसे नहीं पिघलाना है, ना ही कद्दूकस करना है, आपके पास एक बड़ा गुड़ का पीस है तो आप उसमें गर्म पानी डाल के कुछ देर के लिए उसे छोड़ दीजिए, वो ऑटोमेटिक अपने से अच्छे से पिघल जाएगा। अब यहाँ पर हम मैश किए हुए केले में ऐड कर रहे हैं गेहूँ का आटा, जिनसे हम रोटियाँ बनाते हैं। तो आधा कप हम इसमें गेहूँ का आटा यूज़ करेंगे और साथ ही साथ हम इसमें कुछ फ्लेवर भी ऐड कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा चम्मच सौंफ लिया है साबुत वाला, आप चाहें तो पाउडर फॉर्म में भी इसे ऐड कर सकते हैं। और साथ में हम इसमें चुटकी भर नमक भी डाल रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे मीठे में नमक, तो दोस्तों मीठा जब भी बनता है तो उसमें अगर हम थोड़ा सा नमक ऐड कर देते हैं ना तो उसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आ जाता है। साथ में छोटी इलायची का पाउडर भी डाल रहे हैं, तो थोड़ा सा नमक ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर भी आता है, बैलेंस हो जाती है मीठे की रेसिपी और बहुत बढ़िया भी लगता है खाने में। अब इसे हम इस तरह से मिला लेंगे, तो इस तरह से हमें हल्का सा मिक्स कर लेंगे। अब आपको लग रहा होगा कि ये तो गाढ़ा है या इसमें गुठलियाँ बन रही हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ये बहुत ही परफेक्ट बनने वाला है। तो डोंट वरी, बहुत अच्छा सा बैटर बनकर एकदम परफेक्टली रेडी हो जाएगा। अब हमने जो गुड़ पिघलाया था ना, उसको हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे भी अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर हमने गुड़ को पिघला कर इसमें ऐड कर दिया है, डाल दिया है अच्छे से। और दोस्तों इस रेसिपी के लिए हमें दूध, पानी, कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। बिना किसी दूध और पानी के ही हम इस रेसिपी को रेडी करेंगे। तो दोस्तों अभी आपको ये गाढ़ा दिख रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे हम इसे मिक्स करते जाएंगे वैसे ही वैसे इसका जो टेक्सचर है ना वो बदलता जाएगा। तो इसको फेंट कर लेना है, जैसे इस तरह से फेंटते रहिए, लेकिन ऐसे वैसे नहीं फेंटना है, एक ही डायरेक्शन में इसको फेंटते रहना है। तो इस तरह से ये बहुत अच्छे से फेंट जाएंगे और जितना फेंटेंगे उतना ही इसमें ये सॉफ्ट हो जाएंगे, हल्के हो जाएंगे, इसके अंदर हवा हो भर जाएगी और ये रेसिपी बहुत ही अच्छी बनेगी। बट अगर आपको यहाँ पर फेंटना नहीं है, मेहनत नहीं करनी है, जल्दी से इसे रेडी करके बनाना है, तो आप यहाँ पर आधा चम्मच बेकिंग सोडा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, तब ये ज़्यादा फेंटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए एक इस तरह का बैटर बढ़िया सा रेडी हो गया है।
और इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। तो इस तरह से हम इस बैटर को रेडी कर लेंगे। तो दोस्तों, अगर आपके पास इस रेसिपी को बनाने के लिए बनाना नहीं है तो आप बनाना की जगह आलू का भी यूज़ कर सकते हैं। तो फिर आप आलू में गेहूँ के जगह आलू और मैदे का यूज़ कीजिएगा और बाकी सारी चीज़ें आप मैंने जो इसमें ऐड की वही सब चीज़ें ऐड करके आप इस रेसिपी को रेडी कर सकते हैं। तो ये बहुत बढ़िया सा एक ऑप्शन है, लेकिन आप इस रेसिपी को पहले इसी तरह से रेडी कीजिए, आपको ये ऐसी ही पसंद आएगी। अब हमने यहाँ पर लो टू मीडियम बहुत अच्छे से ऑयल को हीट कर लिया है और साथ ही साथ जो हमने यहाँ पर मिक्सर रेडी किया था ना दोस्तों, उसको हम थोड़ा थोड़ा सा उसका जो पोर्शन है उसको लेके इस तरह से हम हाथों से छोड़ते जाएंगे। जैसे जैसे ये तेल में जाएंगे वैसे ही वैसे ये अपने से फूलने लगते हैं। तो बिना बेकिंग सोडा के भी ये अच्छे से फूल जाते हैं और इस तरह से बढ़िया से मज़ेदार से ये बन जाते हैं। तो मीडियम फ्लेम, लो फ्लेम से मीडियम फ्लेम करने के बाद फिर फ्लेम को अच्छे से लो कर दीजिएगा। तो इस तरह चलाते रहिए ऊपर नीचे अच्छे से, ताकि ये कुक हो जाए, अंदर तक सिक जाए। तीन से चार मिनट के लिए हम इसे कुक करेंगे ताकि अच्छे से ये अंदर तक सिक जाएँ दोस्तों। तो जल्दीबाजी बिल्कुल भी मत कीजिएगा। और इस तरह से ये देखिए बिना बेकिंग सोडा के ये बहुत अच्छे से फूले फूले से इस तरह से छोटे छोटे बॉल्स की तरह शेप ले लेते हैं और बहुत ही बढ़िया से बन जाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि बिना बेकिंग सोडा के भी कितने अच्छे से बन रहे हैं। तो हमें इसे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो इस तरह से दोस्तों चलाते रहिए, ऊपर नीचे से पलटते रहिए ताकि ये जले भी नहीं और अच्छे से कुक हो जाए। तो एकदम लो फ्लेम पर इसको इस तरह से आप गोल्डन ब्राउन होने तक बढ़िया से सेक लीजिए। तो देखिए कितने मज़े के लग रहे हैं देखने में, उतने ही खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगते हैं और काफ़ी हेल्दी भी हैं। हमने इसमें गुड़ का यूज़ किया है और इंस्टेंट बन जाते हैं, बहुत ही टाइम नहीं लेते हैं, इंग्रेडिएंट भी बहुत कम हमने इसमें यूज़ किया है। तो कम इंग्रेडिएंट के साथ बहुत ही मज़ेदार सी ये रेसिपी है। डेफिनेटली आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चे तो खूब पसंद करेंगे और बड़ों को भी बहुत पसंद आएगा। तो चलिए इसे निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म आप इसे सर्व करेंगे तो काफ़ी टेस्टी लगता है ये। तो आप देख सकते हैं किस तरह से छोटे-छोटे बॉल्स की तरह ये दिख रहे हैं, या आप इन्हें मीठे गुलाब जामुन भी कह सकते हैं। एकदम गुलाब जामुन की जैसे फूले फूले से दिख रहे हैं, वो भी बिना बेकिंग सोडा का यूज़ किए हुए। तो कलर, टेस्ट, टेक्सचर सब भी बहुत ही मज़ेदार है, लाजवाब है। तो डेफिनेटली इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो अब इसे आप सर्व कर लीजिए, गर्मा गर्म आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो बिना बेकिंग सोडा के, बिना दूध और पानी का यूज़ किए हुए गुड़ से बनी हुई एकदम सॉफ्ट और मज़ेदार और केले का यूज़ करके, जिन्हें हम अक्सर वेस्ट कर देते हैं, उससे बनी हुई ये एकदम मज़ेदार सी, टेस्टी सी, एक बेहतरीन सी आ, केले से बनी हुई मीठे और स्वादिष्ट गुलगुले जिसे आप कह सकते हैं, बन के रेडी हो गई है। इसे आप इंजॉय कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो केले से बनी हुई, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपनी फैमिली फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ भी ज़रूर शेयर करें और केले को बिल्कुल भी वेस्ट मत होने दें। इस तरह से आप इस रेसिपी को ट्राई करके इंजॉय कर सकते हैं अपने टी टाइम को भी और केले से बनी इस रेसिपी को भी। तो आई होप कि आपको ये रेसिपी पसंद आई हो। कमेंट बॉक्स में मेरे साथ ज़रूर अपना फीडबैक शेयर कीजिएगा कि आपको ये केले से बनी हुई रेसिपी किस कैसी लगी और साथ ही साथ इसे ज़रूर इंजॉय कीजिएगा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ।